और ऐसे हम लोग सेम एग्जैक्ट मिक्स करके स्किन टोन बना सकते हैं।
Hey guys, welcome back. दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों ने कहा कि आप स्किन टोन के ऊपर एक सेपरेट वीडियो लेके आइए, तो ये कंप्लीट वीडियो देखने के बाद आपको स्किन टोन मिक्स करने में कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी, और अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो आप वीडियो दोबारा देख लीजिएगा। दोस्तों, स्किन टोन मिक्स करते हुए जो एक गलती बहुत सारे लोग करते हैं कि वो ऐसा सोचते हैं कि यार हमें बस पता लग जाए कि ये वाला कलर मिक्स करके स्किन टोन बनता है तो बस फिर हम लोग SKINTONES बना लेंगे। वो चीज़ आप छोड़ दीजिए, स्किन टोन नहीं, इन जनरल color mixing के कुछ रूल्स होते हैं और बहुत सिंप्लीफाइड रूल्स हैं, बहुत आसान रूल हैं। वो अगर आप ध्यान में रखते हैं तो आपको कोई भी कलर मिक्स करने में प्रॉब्लम नहीं होगी, वो चाहे स्किन टोन हो या फिर कोई और दूसरा कलर हो। अब सबसे पहले समझते हैं कि हम लोग कलर्स को देखते कैसे हैं। जब भी लाइट, फॉर एग्जांपल ये कोई ऑब्जेक्ट है, जब भी लाइट किसी ऑब्जेक्ट पर पड़ती है तो वहाँ से रिफ्लेक्ट होकर वो हमारे रेटिना तक पहुँचती है और हमारे रेटिना के ऊपर छोटे-छोटे कलर कोड्स होते हैं जो ये आइडेंटिफाई करते हैं कि कौन सी कलर की वेवलेंथ है, और एज अ रिजल्ट हम लोग कलर देख पाते हैं। तो जब भी लाइट किसी ऑब्जेक्ट पर पड़ती है, वहाँ से रिफ्लेक्ट होकर हमारी आंख तक पहुँचती है, एज अ रिजल्ट हम लोग कलर देख पाते हैं। और अगर वो कलर कोड्स किसी इंसान के वो कलर कोड्स ख़राब हो जाते हैं तो उसे कलर ब्लाइंडनेस हो जाती है। अब हमने देख लिया कि लाइट जो है वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है हमारे कलर के देखने के तरीके को। तो एक चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि जो कलर है वो हमेशा उसके सराउंडिंग के हिसाब से बिहेव करते हैं। अभी ये फॉर एग्जांपल ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट को छोड़िए, अगर आप मेरा चेहरा है फॉर एग्जांपल से, अगर मैं धूप में खड़ा हूँ तो मेरा जो skin color है वो अलग दिखेगा, अगर मैं छाँव में खड़ा हूँ तो मेरा skin color जो है वो अलग दिखेगा, अगर मेरे ऊपर कोई येलो लाइट पड़ रही है तो मेरा स्किन टोन जो है वो अलग दिखेगा, अगर मैं किसी रेड लाइट के नीचे खड़ा हूँ तो मेरा स्किन टोन अलग दिखेगा। तो अलग-अलग सिनेरियो के हिसाब से आपका जो कलर है वो चेंज होता है। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि स्किन टोन जैसी कोई चीज़ ही नहीं होती है तो आप कहोगे कि भाई ये क्या है फिर? तो मैं आपको सिंप्लीफाई करके समझाता हूँ। एक्चुअल में आपको ये ध्यान में नहीं रखना है कि मेरे को स्किन टोन मिक्स करना है, आपको सिर्फ ये आइडेंटिफाई करना है कि कलर कौन सा है। मीन्स अगर जैसे कि फॉर एग्जांपल ये जो शर्ट है ये आप देख पा रहे हो ये ग्रीन कलर की है, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है देखने में कि भाई ये ग्रीन कलर की है क्योंकि आपको ये नज़र आ रहा है। लेकिन कुछ कलर्स जब स्किन में हम लोग देखते हैं तो स्किन में बहुत सारे कलर होते हैं, orange, green, red, violet, blue, बहुत सारे कलर्स होते हैं। तो आपको सिर्फ कलर आइडेंटिफाई करना है और उसके अकॉर्डिंग हम लोग उसको मिक्स कर सकते हैं, जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए without further ado let's move on to our palette.
तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने बिल्कुल बेसिक पैलेट यहाँ पर सेटअप किया है। तीन हमारे primary कलर्स हैं, येलो, रेड, ब्लू, और उसके साथ यहाँ पर है टाइटेनियम वाइट। और इसी पैलेट को यूज़ करके हम लोग ऑलमोस्ट बहुत सारे कलर्स मिक्स कर सकते हैं जो भी मतलब हमें चाहिए। एक दो कलर्स की एक्सेप्शन रहती है जो बहुत ज़्यादा ब्राइट होते हैं, जो नेचुरल कलर्स हैं वो हम लोग इनसे मिक्स कर सकते हैं। तो इसको भी दो मिनट के लिए मैं पैलेट को साइड में रखता हूँ और उसके बाद जो ज़रूरी चीज़ें हैं, पहले कुछ पॉइंट्स हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनको हम लोग एक बार समझ लेते हैं। अब अगर मैं यहाँ पे एक सर्कल बनाता हूँ तो उसको मैं तीन पॉइंट्स में डिवाइड कर लेता हूँ, येलो, रेड और ब्लू, ये हमारे तीन प्राइमरी कलर्स हैं, राइट। अब अगर हम लोग येलो और रेड को मिक्स करते हैं तो हमें क्या मिलता है? ऑरेंज। ऑरेंज कलर हमें मिलेगा। तो ये यहाँ पे हम लोग इसको मार्किंग कर सकते हैं। तो ऑरेंज कलर हमें रेड और येलो को मिक्स करके हमें ऑरेंज कलर मिलता है। और इसके अंदर भी हम लोग देख सकते हैं ये रेड, ब्लू और येलो, ये तीन हमारा ये प्लॉट हो गया यहाँ से। और इन दोनों को जब हमने मिक्स किया तो हमें क्या मिलता है? ऑरेंज कलर। तो ये हमारा बेसिक चीज़ आपने देख ली कि प्राइमरी कलर्स को मिक्स करने के बाद और फिर जो हमें मिलता है उसको हम लोग बोलते हैं secondary colours. Secondary colours red और येलो को मिक्स करके हमें मिलता है ऑरेंज, और ऑरेंज का अपोजिट कौन सा कलर होगा? जो एक तीसरा प्राइमरी कलर बच गया है वो उसका अपोजिट होगा, यानी कि ऑरेंज का अपोजिट कलर है ब्लू। सेम अगर मैं येलो और ब्लू को मिक्स करता हूँ तो हमें मिलता है ग्रीन, यहाँ पे ग्रीन मिलेगा हमें, और उसका अपोजिट क्या होगा? रेड। तो ये चीज़ सिर्फ आपको याद रखनी है। ऐसे ही अगर मैं रेड और ब्लू को मिक्स करता हूँ तो हमें मिलता है यहाँ पर वॉयलेट या फिर पर्पल, और उसका अपोजिट कौन सा कलर होगा? येलो। सिर्फ ये बेसिक फंडा आपको याद रखना है। ये कलर व्हील आप एक इस तरीके का बना के अपने रूम में लगा लीजिए जहाँ पर भी आप पेंटिंग का काम करते हो। और ये वीडियो कंप्लीट समझने के बाद आपको स्किन टोन मिक्स करने में कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब इसके अकॉर्डिंग हम लोग काम करते हैं। अगर मैं रेड और येलो को मिक्स करूँगा तो हमें ऑरेंज कलर मिलेगा। ऑरेंज कलर हमारे पास आ गया। अब थ्योरी के अकॉर्डिंग इसका जो अपोजिट कलर है वो है ब्लू। अब एक चीज़ यहाँ पर जो आपको अपने दिमाग में बैठा लेनी है, जो एक ही रूल आपको याद रखना है सिर्फ ये, कि जो भी कलर आप मिक्स कर रहे हो, जो भी कलर आपके पास है, उसका अपोजिट कलर जब हम उसके अंदर ऐड करते हैं तो वो उस कलर की सैचुरेशन को कम कर देता है। सैचुरेशन यानी कि उस कलर की इंटेंसिटी को कम कर देता है। इसका अपोजिट अगर मैं इसमें ऐड करता हूँ थोड़ा सा, तो आप देखेंगे कि इसकी जो सैचुरेशन है वो एकदम से कम हो जाएगी। अब आप देख सकते हैं कि ये कलर बिल्कुल म्यूट हो गया एकदम से। तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। अब हमने ये चीज़ याद कर ली कि जिस भी कलर को हम मिक्स कर रहे हैं उसका अपोजिट कलर मिक्स करने से वो कलर की सैचुरेशन हम लोग कम कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अब अगर मैं येलो और ब्लू को मिक्स करता हूँ तो ये आप देख सकते हैं हमारे पास ग्रीन कलर आ गया। अब इन दोनों को अगर मैंने मिक्स किया और ये कलर बनाया तो जो कलर बच गया वो इसका अपोजिट होगा। ये फंडा सिंपल सा आपको याद रखना है। अब अगर मैं ये रेड कलर इसके साथ मिलाता हूँ तो आप देखेंगे कि इसकी सैचुरेशन एकदम से कम हो जाएगी। अब यहाँ पर मैंने काफ़ी ज़्यादा रेड इसके अंदर मिला दिया तो ये बिल्कुल डर्टी कलर हो गया, एकदम से मिट्टी जैसा कलर बन गया हमारे पास। अब सेम हम लोग करके देखते हैं, रेड और ब्लू को मिक्स करके देखते हैं। रेड और ब्लू को मिक्स करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? हमारे पास आएगा वॉयलेट कलर। अब ये हमारे पास वॉयलेट कलर बन गया।
ये आपको इसमें नहीं दिख रहा होगा, मैं बिल्कुल थिन करके दिखाता हूँ। ये वॉयलेट कलर हमारे पास बन गया। अब जब हमने रेड और ब्लू को मिक्स किया है तो इसका अपोजिट क्या होगा, जो तीसरा कलर, तीसरा primary color हमारा रह गया यानी कि येलो। अब मैं इसमें येलो ऐड करता हूँ तो इसकी सेचुरेशन बिल्कुल कम हो जाएगी और ये भी हमें मिट्टी जैसा कलर बन जाएगा। तो अभी सिंपल सा फंडा हमने याद रख लिया कि जब भी हम लोग कोई कलर मिक्स कर रहे हैं और उसकी सेचुरेशन हमें कम करनी है तो हमें उसका अपोजिट कलर उसके अंदर ऐड कर देना है, या फिर आप कोई ग्रे कलर भी उसमें ऐड कर सकते हैं। ये सिंपल फंडा हमने याद रख लिया। अब मैं इन कलर्स को यहाँ से इक्वल एक बार क्लीन कर लेते हैं पैलेट को, और मैं इनको यहाँ पर रख देता हूँ। अब हम लोग स्किन टोन मिक्स करके देखते हैं। अब मेरे पास यहाँ पर कलर व्हील है, तो मैं आपको दिखाने के लिए बता रहा हूँ कि आपको प्रोसेस को फॉलो कैसे करना है। एक कलर व्हील बना लीजिए और इसके बीच में एक छोटा सा होल कर दीजिए। अब जो भी कलर मिक्स करना है आपको, फॉर एग्जांपल मुझे स्किन टोन मिक्स करना है, तो अगर मैं अपने हाथ को इस होल में से देखता हूँ तो अब मुझे आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा कलर है सबसे पहले। तो ये कौन सा कलर है, ये कौन से कलर के सबसे ज़्यादा नज़दीक आपको महसूस हो रहा है वो आपको देखना है। अब या तो ये इस वाले कलर के सबसे ज़्यादा महसूस हो रहा है नज़दीक, या फिर ये वाले कलर के। अब ये दो कलर्स हैं। अब मैं पहले क्या करूँगा कि मैं डार्क वाले कलर की तरफ नहीं जाऊँगा, मैं ये ऑरेंज सा कलर जो मुझे दिख रहा है इसको मैं पिकअप कर लेता हूँ और पहले हम लोग ये वाला कलर मिक्स करते हैं। तो मैं इसको साइड में रखता हूँ। अब हम लोग जो ऑरेंज सा कलर हमें दिख रहा है स्किन का, उसको हम लोग मिक्स करते हैं यहाँ पे। तो ये हमारे पास आ गया। अब ये तो बहुत ज़्यादा ब्राइट है, ऐसा तो मेरा skin color नहीं है। अब हमें क्या करना होगा, हमें इसकी सेचुरेशन कम करनी होगी, और वो हम कैसे करेंगे, अपोजिट कलर हम लोग ऐड कर सकते हैं, लेकिन उससे उसकी जो सेचुरेशन है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगी। तो पहले हम लोग इसके ही पॉइंट पर लेके आएंगे उस कलर को। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा पहले एक पर्पल कलर बना लेता हूँ। अब ये दो कलर थे जिनके नज़दीक हमें ये स्किन टोन दिख रहा था, राइट। तो ये दोनों कलर हमने बना लिए यहाँ पे। अब मैं क्या करता हूँ, मैं ये थोड़ा सा वाइट लेता हूँ और यहाँ पे ये मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया। मेरे पास इसका भी एक कलर हो गया। अब मैं इसके अंदर, इस ऑरेंज कलर के अंदर हल्का सा ये कलर ऐड करूँगा और हल्का सा ये वाला ऐड कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे उसकी जो सेचुरेशन है वो भी कम करनी है उसके साथ साथ। तो अब ये थोड़ा थोड़ा मैचेबल कलर बनने लग गया है। अभी हम देखते हैं थोड़ा ब्राइट है, राइट। तो इसकी सेचुरेशन कम करने के लिए आप इसके अंदर कोई गंदा सा कलर भी ऐड कर सकते हैं।
तो और थोड़ा सा मैं इसको लाइट कर रहा हूँ। अब आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसके नज़दीक आ रहा है और अब और ये थोड़ा सा मिट्टी जैसा कलर। अब आप देख सकते हैं जो कलर है, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कलर है वो एग्जैक्टली, बिल्कुल एग्जैक्टली, इवन जो पिगमेंटेशन दिख रही है मेरे हाथ में उससे भी ये मैच कर रहा है, राइट। तो इस तरीके से आप SKINTONES मिक्स कर सकते हैं। अब एक तो ये स्किन टोन हो गया, अब हम लोग थोड़ा सा इन जनरल जो स्टैंडर्ड SKINTONES रहते हैं उनकी मिक्सिंग प्रैक्टिस करके देखते हैं। तो अब आपने देखा कि तीन स्टेप्स हमें करने हैं। सबसे पहले कलर आइडेंटिफाई कर लीजिए कि कौन सा कलर है और फिर वो कलर बना लीजिए। हमने देखा कि जो कलर हमारा बनाना था हमें, तो वो इन दोनों कलर्स के कहीं बीच में लाई कर रहा था, मतलब कि वो इधर भी इतना ही शिफ्ट हो रहा था, इधर भी इतना ही शिफ्ट हो रहा था। तो हमने ये दोनों कलर मिक्स कर लिए, फिर हमने इन दोनों कलर्स को मिक्स कर दिया तो हमारे पास एक मिक्सिंग आ गया। अब फिर हमने देखा कि ये जो कलर है वो थोड़ा सा लाइट है, जो मेरे हाथ का कलर है वो थोड़ा सा लाइट है उसके मुकाबले, तो हमने इसको थोड़ा सा लाइट कर दिया और वो इसमें ऐड कर दिया और हमारा जो स्किन टोन है वो बन गया एज इट इज़. और इसी तरीके से सेम कोई भी स्किन टोन आपको बनाना हो, सिंपल आप ये फॉर्मूला फॉलो करके आप बना सकते हो। अब आप सोचोगे कि यार ये तीन कलर से हम लोग डार्क SKINTONES कैसे बनाएंगे। एक बार हम लोग कोई डार्क स्किन टोन भी इससे बना के देख लेते हैं। अब मेरा हाथ इतना ज़्यादा डार्क तो नहीं है, लेकिन हम लोग इन जनरल कोई डार्क स्किन टोन होता है जिसको आप शेडो एरियाज़ में यूज़ कर सकते हो, वो हम लोग बना के देखते हैं। हमारे पास ऑलरेडी ये कलर बना हुआ है, इसी कलर को ले लेते हैं। इसमें थोड़ा सा और रेड और थोड़ा और येलो, थोड़ा और रेड और ब्लू हमने मिक्स किया, अभी हमारे पास बन गया। अब मैं इसको ब्राउनिश बनाने के लिए, क्योंकि ये थोड़ा वॉयलेट है, तो इसको ब्राउनिश बनाने के लिए मैं हल्का सा इसमें येलो ऐड कर रहा हूँ। अभी हमारे पास एक ब्राउनिश सा कलर आ गया। ब्राउनिश सा कलर आने के बाद थोड़ा और मैं इसमें पहले येलो ऐड कर लेता हूँ। अब एकदम डार्क कलर हमारे पास आ गया। और अब इस कलर को आप कहीं भी शिफ्ट कर सकते हो। इसको आपको रेड बनाना है इस कलर को, तो इसमें रेड मिला दीजिए। अगर इसको आपको ब्लूइश की तरफ लेके जाना है तो आप इसमें ब्लू बना मिला दीजिए। और अगर आपको कोई और कलर बनाना है तो वो सेम कलर आप इसमें बना दीजिए और आपका डार्क टोन वहाँ पे आपको मिल जाएगा। अब हम लोग बात करते हैं थोड़े लाइट SKINTONES की। हमें लाइट स्किन टोन बनाना है तो इसमें मैं डायरेक्टली यहाँ पर वाइट ऐड कर रहा हूँ अब फॉर एग्जांपल से कहीं पे हाईलाइट पड़ रही है मेरे हाथ पे, जैसे कि यहाँ पे ये कलर अगर हमें मिक्स करना है तो हमें क्या बनाना होगा। तो मैं यहाँ पर बिल्कुल पिंक सा कलर मैंने ले लिया और सेम चीज़ मैं करूँगा ब्लू के साथ। ब्लू में भी हल्का सा मैं यहाँ पर वाइट के साथ ब्लू मिक्स मैंने कर लिया, येलो के साथ भी सेम आपको करना है। और यहाँ पर भी मेरे पास तीन मेरे पास लाइट कलर हो गए। अब मेरे पास ये कलर मुझे मैच करना है, मान लीजिए अब तीन मेरे पास लाइट कलर है तो मैं देखता हूँ कि कौन सा कलर है, तो ये मुझे समझ में नहीं आ रहा कौन सा कलर, लेकिन ये थोड़ा पिंकिश सा कलर दिख रहा है, तो मैं ज़्यादा कलर पिंक ले लेता हूँ। ज़्यादा मैंने पिंक ले लिया। पिंक के अंदर अब मैं क्या करता हूँ, पिंक के अंदर थोड़ा ब्लूइश ऐड कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे यहाँ पर पिगमेंटेशन नज़र आ रही है जो ग्रीनिश और ब्लूइश कलर की थोड़ी, तो वो हम लोग इसमें ऐड कर देते हैं। अब ये कलर जो है वो बहुत ज़्यादा ब्राइट है, तो इसका क्या करें, तो इसमें आप कोई भी जो भी आपके पास डल कलर हो, कोई भी मिट्टी जैसा कलर जो आपके पास बना हुआ रखा हो, वो आप इसमें मिला दो। हम लोग देखते हैं मैच करके, तो ये जो कलर है वो थोड़ा सा इधर उधर है, बट तो यहाँ पर मैं पैलेट के ऊपर थोड़ा और इसको डल करता हूँ, हल्का सा मैं कलर मिक्स कर रहा हूँ यहाँ पे। तो थोड़ा और डल करने के बाद अब हम लोग चेक करते हैं कि ये कलर हमारा मैच हुआ है या फिर नहीं। तो अब आप देख सकते हैं कि ये हमारा कलर जो वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम बनना स्टार्ट हो गया है। अब क्योंकि यहाँ पे मैं एक पर्टिकुलर स्पॉट पे काम कर रहा हूँ, मैं पूरे हाथ का कलर क्योंकि चेंज होता रहता है, जैसे यहाँ पे थोड़ा ग्रीनिश दिख रहा है, यहाँ पे पिंकिश दिख रहा है, तो अलग-अलग कहीं से पर्पल भी दिख रहा है, कहीं से रेड सा दिख रहा है थोड़ा, तो वो अलग-अलग चीज़ें चेंज होती रहती हैं, तो उसका आपको ध्यान रखना है। अगर अगर अब आप इन स्लाइटली देखेंगे यहाँ पे तो ये कहीं ना कहीं मैच हो रहा है, कहीं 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 जो छोटे-छोटे स्पॉट्स आपको दिख रहे हैं, जैसे यहाँ पे, यहाँ पे बिल्कुल मैच हो रहा है। तो जब भी आप स्किन टोन बना रहे हो आपको सिर्फ ये छोटा सा मेथड याद रखना है और आप कोई भी कलर बना सकते हो सिर्फ इन तीन कलर्स को यूज़ करके ईजिली। तो ये दो कलर हम मैंने यहाँ पे लगा दिए। अब एक्सपेरिमेंट करने के लिए अब ध्यान से देखिएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। अब ये कलर है, मैं सेम कलर ले रहा हूँ, बिल्कुल डल कलर है, ये सेम कलर है, मैं इसके ऊपर इसको लगाता हूँ। रेड के ऊपर मैंने ये कलर लगाया, आप देख सकते हैं ये कैसा लग रहा है, राइट। सेम कलर मैं ले रहा हूँ, सेम कलर मैंने लिया, मैंने ब्लू के ऊपर उस कलर को लगाया और यहाँ पर मैंने ग्रीन का पैच भी बना लिया और उसके ऊपर भी हम लोग ये सेम कलर अप्लाई करके देखते हैं कि वो कैसा नज़र आता है। थोड़ा और कलर ले लेता हूँ मैं यहाँ पे। और अब आप देख सकते हैं खुद कि same colour different different colours के साथ कैसे बिहेव करता है। तो आप देख सकते हैं तीनों सिनेरियो में सेम कलर है, तीनों ही कलर्स के साथ मैंने सेम कलर अप्लाई किया है, लेकिन वो अलग-अलग नज़र आ रहा है, कहीं ब्राइट नज़र आ रहा है और कहीं पे डल नज़र आ रहा है। तो कलर्स अपनी सराउंडिंग के हिसाब से बिहेव करते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए Happy Painting. आपने मुझे इतना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।